दोस्तों चीन की मशूर आटो निर्माता कपनी जल्दी भारत में आने वाली है तो चल ये जानते हैं तो जैसा कि भारत में करोना वायरस के समकरंड से चलते बहुत सारी गाड़ियों की लाँचिंग को टाल दिया गया है इसी के चलते चीन की आटो मोबाइल कंपनी ग्रेट वाल की इलेक्टिक कार ORA R1 EV की लाँच बारत में टाल दी गई थी तो अब जल्दी बारत में लाँचिंग के लिए तैयार इस कार को हम सभी के लिए लाँच किया जाएगा इस इलेक्टिक कार के अगर फीचर्स की बात की जाए तो ORA R1 में आपको आर्टिफिशल इंटेलिजन्ट सिस्टम का इस्तमाल किया गया है जिससे आप अपनी कार को हैलो ओरा बोल के एक्टिवेट कर सकती है चीन में इस कार में आपको 9 इंच का डच स्क्रीन इंफो टेटमेंट सिस्टम देखने को मिलता है जो की अंडॉइड और एपल कार सुविदा के साथ आता है अंतरश्टे बजार में ग्रेट वर्ल मोटर्स अपनी इलेक्टिक कार ओरे आरवन को इवी विरिंट में हम सभी के लिए लौंच करेगी इसमें आप सभी को 33 क्वेज के लीथियम आईरन बैटरी का इस्तमाल किया जाएगा जो कि 33 क्वेज की इलेक्टिक मोटर के साथ जोड़ी जाएगी कंपनी का दावा है कि और ए आरवन फुल चार्ज होने पे आपको 400 किमी तक की दूरी अराम से तैय कर पाने में शक्ता रखेगी कीमत और लाँचिंग की बात करी जाए तो बारतिय बजार में इसकी कीमत का खुलासा अब हो चुका है बताना शाओंगा कि ग्रेट वॉल मोटर्स बारतिय बजार में अपनी और आरवन को केवल मात्र 3.50 लैक रुपीस के करीबन हम सभी के लिए लाँच कर सकती है बारतिय बजार में दोस्तों ये भी कहा जा रहा है कि इस कार के दो विरेंटों को भारतिय बजार में हम सभी के लिए लाया जाएगा जिसमें आपको एक अच्छा आटिफिशन ट्रांस्मिशन का आप्शन देखने को मिलेगा जो कि आपकी वॉइस से भी एक्टिवेट कार को किया जा सकता है और दूसरा विरेंट दोस्तों नॉर्मल होगा जिसको आप अपने अंत्रगत चाबी से स्टार्ट कर सकती है तो ये काफी अच्छी बात है तो ये काफी अच्छी बात है अगर आप एक अलेक्टिक कार को अपने लिए लेना चाहते हैं तो आपको इस कार का इंतजार दोस्तों जरूर करना चाहिए तो अपनी राए हमें कमेंट बॉक्स में जुरू बताईएगा और वीडियो को भीना लाइक करें बिल्कुल मैच चाहिएगा मिलेगें आपसे नेक्स वीडियो में धन्यवाद